Good morning students. Students, हमारा Geography का फर्स्ट चैप्टर चल रहा है रिसोर्स एंड डेवलपमेंट। तो बेटा इसका हमने फर्स्ट पार्ट कल कर लिया था, कल की वीडियो के अंदर हमने कर लिया था। आज हम इसका जो रिमेनिंग पार्ट है उसके बारे में डिस्कस करते हैं। तो देखिए हमने ये, ये डिस्कस कर चुके हैं हम ऑलरेडी कि व्हाट इज रिसोर्स, रिसोर्स क्या होते हैं, how many types of resources, resources कितने प्रकार के होते हैं, ये हम सब कुछ ऑलरेडी फर्स्ट वीडियो में डिस्कस कर चुके हैं, इसके फर्स्ट पार्ट में डिस्कस कर चुके हैं। आज हम आगे पढ़ते हैं next, our next topic is resource planning. जो हमारा नेक्स्ट टॉपिक है वो रिसोर्स प्लानिंग है। बेटा देखो, प्लानिंग, व्हाट इज प्लानिंग? अगर हमें फॉर एग्जांपल अगर हमें uh, किसी भी टूर के ऊपर जाना है या अगर हमें कोई भी नया कार्य स्टार्ट करना है तो उससे रिलेटेड क्या है, हमें पहले कुछ प्लानिंग करनी होती है, योजनाएँ बनानी होती हैं। तो सेम थिंग यहाँ पर भी है कि जो रिसोर्सेज हैं, हम सभी को पता है कि जो रिसोर्सेज हैं उनकी जो मात्रा है, क्वांटिटी है, वो क्या है, बहुत लिमिट है। और अगर हम उनका रेकलेसली उनका यूज़ करते रहेंगे तो एक समय ऐसा आएगा कि वो रिसोर्सेज ख़त्म हो जाएँगे, वो संसाधन ख़त्म हो जाएँगे। तो इसीलिए इनको सही तरीके से यूज़ करने के लिए इनकी प्लानिंग करना बहुत ज़रूरी है, ताकि हम इनका सही समय पर सही तरीके से इनका यूज़ कर सकें और हमें किसी प्रकार की in future we have not any face problem, हमें किसी भी प्रकार की कोई प्रॉब्लम ना हो, हमें किसी प्रकार की कोई समस्या हमारे सामने न आए। तो जो प्लानिंग है वो क्या है, रिसोर्स को यूज़ करने में बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट होती है। किसी भी रिसोर्स को आगे बढ़ाने में, उसे सही तरीके से यूज़ करने के लिए जो रिसोर्स है बहुत, प्लानिंग है बहुत ही ज़रूरी होती है। हमारे ये और ऐसे देशों के लिए तो ये बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है जहाँ पर क्या है, रिसोर्स की डाइवर्सिटी होती है। डाइवर्सिटी होता है विविधता, मतलब कि जैसा एग्जाम्पल के लिए हम इंडिया का ये एग्जाम्पल लेते हैं, भारत के अंदर क्या है बेटा, जो रिसोर्सेज हैं कई जगह पर तो क्या है बहुत ज़्यादा है, अबंडेंस है, बट कई जगह पर क्या है बहुत ही कम है, इनकी मात्रा बहुत कम है। तो ऐसे देश के अंदर, ऐसे एरियाज के अंदर प्लानिंग की बहुत ही ज़्यादा ज़रूरत होती है। तो देयर आर सम रीजंस, बहुत सारे क्षेत्र एरियाज ऐसे हैं जहाँ पर क्या है इनकी मात्रा बहुत अधिक है, but there are some reasons which have acute shortage of some vital resources. Like for example, states of Jharkhand, Chhattisgarh, Madhya Pradesh are rich in minerals. यहाँ पर क्या है, मिनरल्स और कोल डिपॉजिट्स बहुत अधिक मात्रा में है। And Arunachal Pradesh has abundance of water resources. Arunachal Pradesh के अंदर क्या है बेटा, वाटर रिसोर्सेज बहुत अधिक मात्रा में है, लेकिन यहाँ पर क्या है, इंफ्रास्ट्रक्चर जो डेवलपमेंट वो बिल्कुल जीरो है। And on the other side state of Rajasthan is जो हमने कल भी डिस्कस किया था कि जो राजस्थान स्टेट है उसके अंदर क्या है, वहाँ पर solar and wind energy, abundance in solar and wind energy but lack in water resources, क्योंकि वहाँ पर बारिश बहुत कम होती है इसलिए वाटर रिसोर्सेज बहुत कम है वहाँ पर। तो इस प्रकार से हर एरिया के अंदर कहीं पर किसी चीज़ की कमी है, वो उस एरिया के अंदर एक ही एरिया के अंदर एक चीज़ तो बहुत अधिक मात्रा में है बट एक चीज़ वहाँ पर बहुत कम मात्रा में है। तो इसलिए इन सब चीज़ों के लिए क्या है, प्लानिंग करना बहुत ही ज़रूरी है ताकि उसको सही तरीके से जिस चीज़ की अधिकता है उसको क्या है सही तरीके से यूज़ करके उसे उसका सही यूटिलाइज किया जा सके। नेक्स्ट टॉपिक है रिसोर्स प्लानिंग इन इंडिया। अब देखिए भारत के अंदर जो रिसोर्स प्लानिंग है वो किस प्रकार से है, उसका क्या रोल है। तो देखिए students, resource planning is complex process. ये सभी को पता है कि जो रिसोर्स की प्लान, रिसोर्स से रिलेटेड अगर कोई प्लानिंग करनी है तो क्या ये बहुत ही कॉम्प्लेक्स प्रोसेस है, इसके लिए बहुत ही समय चाहिए। इसके अंदर देखिए किन किन पॉइंट्स को हमें माइंड में रखना होता है। First one is identification and inventory of resources. सबसे फर्स्ट मेजर पॉइंट इज कि हमें ये देखना है, आइडेंटिफिकेशन मीन्स हमें ये आइडेंटिफाई करना है, सर्च करना है कि किस एरिया के अंदर, कौन से क्षेत्र के अंदर, कंट्री के किस एरिया में कौन सी, कौन से टाइप का जो रिसोर्स है वो अधिक मात्रा में है और कौन से टाइप का जो रिसोर्स है वो कम मात्रा में है। तो उसके, उससे रिलेटेड क्या है प्लानिंग करनी होगी, वहाँ पर सारा रिसर्च करना होगा और उससे क्या है उसकी सारा सर्वे करके वहाँ पर क्या है उसकी एक रिपोर्ट तैयार करनी है। एंड नेक्स्ट इसके लिए क्या है, सर्वे करना है, मैपिंग करनी है, क्वालिटेटिव क्वांटिटेटिव एस्टिमेशन हमें तैयार करना है, तभी इससे रिलेटेड क्या है हमारे पास पूरा कंप्लीट डाटा निकल के आ सकता है। Next point is evolving a planning structure endowed with appropriate technology, skill and instructional setup for implementing resource development plans. इसका मतलब क्या है बेटा, देखिए हमने ये चीज़ तो सर्च फाइंड आउट कर ली है कि कौन से ऐसे एरियाज है जहाँ पर रिसोर्सेज बहुत अधिक मात्रा में हैं, बट हमें ये तो पता लग गया रिसोर्सेज कहाँ पर हैं, कितनी मात्रा में हैं, हमने उससे रिलेटेड पूरा सर्वे डाटा तैयार कर लिया है। But if we have lack of technology skills, तो अगर हमारे पास टेक्नोलॉजी की कमी है, स्किल्स की कमी, तो क्या है वो जो हमने डाटा सर्वे तैयार किया वो बेकार चला जाएगा। तो उससे रिलेटेड क्या है हमारे पास सारी स्किल्स टेक्नोलॉजीज भी होनी चाहिए ताकि हमें जो भंडार मिले हैं, ताकि हमें जो रिसोर्सेज के जो एरियाज मिले हैं वहाँ पर क्या हम उनको सही तरीके, सही टेक्निक के द्वारा उन रिसोर्सेज को हम सही तरीके से यूज़ कर सकें। And then next point is matching the resource development plans with overall national development plans. अब देखिए बेटा ये भी बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। इस पॉइंट में क्या बताया गया है, matching the resource development plans. हमने रिसोर्सेस रिलेटेड जो प्लान्स तैयार किए हैं, जो हमने योजनाएं बनाई हैं, and overall national development plans, और जो हमने पूरे देश के डेवलपमेंट के लिए जो योजनाएं बना, बनाई हैं उनके, उनके बीच में क्या होनी चाहिए, मैचिंग होनी चाहिए। अगर वो मिसमैच होंगे उनके बीच में तालमेल नहीं होगा तो वो क्या है, सारा सब कुछ हमारा जो सर्वे था, डाटा था, वो सब कुछ क्लैस्प हो जाएगा, वो सब कुछ वेस्ट हो जाएगा, वो हमारे लिए किसी भी प्रकार के यूज़ में नहीं आएगा। तो ये क्या है, ये सारी चीज़ें इसके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होती हैं। अब जो हमारा भारत है, India has made concern efforts for achieving goals. हमारे भारत के अंदर जो फाइव ईयर प्लान है, हर मतलब पाँच साल के बाद जो योजनाएँ बनाई जाती है वो बहुत ही इफेक्टिव हैं और उस उन योजनाओं फाइव ईयर प्लानिंग के द्वारा ही क्या नए नए इम्प्लीमेंट करके हर क्षेत्र के अंदर उसे आगे बढ़ाने की कोशिश की जाती है। The availability of resources is necessary condition. अब देखिए बेटा, ये पैराग्राफ बहुत इंपॉर्टेंट है। इस पैराग्राफ में क्या बताया गया है कि किसी भी देश का, किसी भी एरिया का अगर हम डेवलपमेंट करना चाहते हैं तो वहाँ पर क्या है कि जो resources है उसकी अवेलेबिलिटी होनी बहुत ज़रूरी है। But mere availability of resources in absence of corresponding changes in technology and institutions. But वहाँ पर क्या है, resources तो हैं बट वहाँ पर टेक्नोलॉजीज बिल्कुल ज़ीरो हैं, पुअर तो क्या है वो बिल्कुल वेस्ट है, वहाँ पर वो सब कुछ ख़त्म हो जाएगा, वेस्ट हो जाएगा। बहुत सारे एरियाज ऐसे हैं बेटा जो resources में तो बहुत अधिक रिच हैं, लेकिन वहाँ पर क्या है, उनकी जो इकोनॉमिकली बैकवर्डनेस है वो क्या है उनकी, उसकी वजह से क्या है वो resources तो वहाँ पे रिच हैं बट इस वजह से क्या है वहाँ पे टेक्नोलॉजी नहीं है, इसलिए वो एरियाज क्या है पिछड़ गए हैं। कुछ एरियाज ऐसे हैं जहाँ पर क्या है resources तो बहुत कम हैं बट कम के अंदर भी उन्होंने क्या है अच्छी अच्छी टेक्नोलॉजी के द्वारा उस एरिया को बहुत अधिक डेवलप कर दिया है। अब अगर आप पुराने समय की जो हिस्ट्री है, History of colon, colon, uh, colonization reveals that rich resources in colonies were the main attractions for the foreign invaders. अगर आप पुराने समय की जो हिस्ट्री है उसके अकॉर्डिंग अगर देखा जाता है कि जो उपनिवेश का जो इतिहास है, <coughs> पुराने समय का जो हिस्ट्री है वो हमें क्या बताती है कि जो पुराने समय के अंदर जो अंग्रेज थे जो हमारे देश के ऊपर आकर क्या आक्रमण करते थे, हमला करते थे, लड़ाई करते थे, तो उन्होंने क्या है, उन्होंने क्या किया कि हम अपने हमारे सारे जो अधिकार थे उन्हें छीन लिया और उन्होंने हर तरह से अपने हर नए नए जो रूल्स थे उन्होंने सारे नए रूल्स अपने वहाँ पर लागू कर दिए और हमारे जो रूल्स थे, एक्ट्स थे, उन सभी को डिसमिस कर दिया, उन सभी को ख़त्म कर दिया। तो इस प्रकार से उनकी वजह से भी क्या है जो resources थी वो क्या है, जो resources वाले जो एरियाज थे वो एज it is रह गए और उनकी वजह से भी क्या है जो resources थे वो ज़्यादा डेवलप नहीं हो पाए। जो resources, जो अच्छे रिच resources एरियाज थे, रीजन्स थे, वो क्या है उनकी वजह से वो डेवलप नहीं कर पाए वो, और वो धीरे धीरे करके ख़त्म होते चले गए। अब आगे है नेक्स्ट टॉपिक बेटा, कंजर्वेशन ऑफ resources. अब देखिए जो resources हैं, how we conserve them resources, अगर कि ये resources हम इन्हें कैसे कंजर्व कर सकते हैं, कैसे हम इन्हें सेव कर सक, कर सकते हैं, कैसे हम, तो इसके लिए इसमें क्या बताया गया है कि जो resources हैं किसी भी तरह के विकास के अंदर, डेवलपमेंट के अंदर बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल निभाते हैं।
लेकिन कई बार क्या होता है कि कुछ कमियों की वजह से हम इन resources को डेवलप नहीं कर पाते हैं और जिसकी वजह से क्या है, हमारे सामने बहुत सारी प्रॉब्लम्स क्रिएट हो जाती हैं। तो इन प्रॉब्लम्स को दूर करने के लिए हमें क्या है resources का कंजर्व करना बहुत ही ज़रूरी होता है। तो इससे रिलेटेड पुराने समय के अंदर in in ancient period there are many leaders and thinkers. For example Gandhi ji, जो गांधी जी थे वो क्या थे, वो क्या कहते थे कि अगर हम इन resources रिलेटेड, अगर हम इन resources को कंजर्व नहीं करेंगे, इन्हें सेव नहीं करेंगे फॉर फ्यूचर, अपने फ्यूचर के लिए, तो क्या है ये धीरे धीरे करके ख़त्म हो जाएंगे, समाप्त हो जाएंगे। तो उन्होंने इससे रिलेटेड एक बात कही थी, there is enough for everybody's need. हमारे पास सभी लोगों का पेट भरने के लिए बहुत अधिक भोजन है, खाना है, and not for anybody's greed. लेकिन क्या है, हमारे पास सबका पेट भरने के लिए भोजन तो पर्याप्त मात्रा में है, खाना तो पर्याप्त मात्रा में है, लेकिन किसी लालची का पेट, मतलब कि ग्रीड होता है, लालची इंसान का पेट भरने के लिए हमारे पास कुछ भी नहीं है। कहने का अभिप्राय है बेटा कि जो हमारी जो लालच है, ग्रीड है, वो कभी ख़त्म नहीं होती है। एक भूखे इंसान की जो भूख है वो रोटी से भर जाती है, लेकिन एक लालची इंसान का जो पेट है वो कभी भी नहीं भरता है। तो कहने का अभिप्राय यही है कि अगर हम चाहें तो, अगर हम सही तरीके से चाहें तो हम resources को कंजर्व कर सकते हैं, इन्हें सेव कर सकते हैं फॉर फ्यूचर जनरेशन। बट इसके लिए क्या है, सभी लोग एक समान नहीं है, सभी के व्यूज़ एक जैसे नहीं है, सब कोई किसी तरीके से सोचता है, कोई इस चीज़ को किसी तरीके से सोचता है। तो इसलिए अगर हम इन्हें कंजर्व नहीं करेंगे तो ये क्या है, आगे फ्यूचर के लिए हमारे लिए बहुत बड़ा डेंजर बन सकता है। आगे है नेक्स्ट पॉइंट है बेटा लैंड resources. अब देखिए इसके अंदर हम लैंड रिसोर्स के बारे में डिस्कस करते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये। देखिए जो हम जिस एरिया के ऊपर रहते हैं, we live on land and activities on land and we use it in different ways. हम लैंड को अलग अलग तरीके से यूज करते हैं। For example land is natural resource, it supports natural vegetation, wildlife, human life, economic activities, transport, communication and so on. और जितने भी जो कार्य होते हैं वो सभी क्या है, लैंड के ऊपर ही होते हैं। अगर लैंड नहीं होते तो क्या है, हम लोग भी नहीं होते। लेकिन इसके फिर भी क्या है, जो लैंड है वो क्या है, is an asset of a finite magnitude, therefore it is important to use the availability land for various purpose. इसलिए क्या है, हमें जो लैंड को क्या है अलग अलग उद्देश्य की पूर्ति करता है, इसके लिए हमें केयरफुल प्लानिंग करनी होगी। अब भारत के अंदर देखा जाए, India has land under a variety of relief features. For example Bharat के अंदर जो 43% जो एरिया है वो क्या है, किसके लिए, वो प्लेन एरिया है। Next thirty percent is for mountains and twenty seven percent is for plateaus, plateau regions है वहाँ पर। तो ये सारी इसका क्या है, अलग अलग जो डिस्ट्रीब्यूशन है लैंड का वो इसके अंदर भारत के अंदर जो अलग अलग डिस्ट्रीब्यूशन है उसके अकॉर्डिंग इसे बताया गया है।
नेक्स्ट है लैंड यूटिलाइजेशन। जो लैंड यूटिलाइजेशन है, लैंड को मतलब किस किस तरीके तरीके से हम जो लैंड एरिया है उसका यूटिलाइज कर सकते हैं, उसको किस तरीके से यूज किया जाता है, उसका उपयोग किस तरीके से किया जाता है। Now first point is forest. जो फॉरेस्ट होते हैं, जो जंगल होते हैं, उनको उनको क्या है, उनके लिए लैंड को यूज किया जाता है। Second one is land not available for cultivation. ऐसा लैंड जो जिसको पर खेती नहीं की जाती, कल्टीवेट मतलब कृषि नहीं की जाती है। Barren and waste land, barren होता है बंजर, जिसको पर जो खेती नहीं होती तो बंजर भूमि है, वेस्ट लैंड है, जो बहुत सारा एरिया ऐसा है जो वेस्ट चला गया है। And land put on non agricultural uses, non agricultural uses for example building, roads, factories, जहाँ पर ये सारी चीजें बनाई गई है वो उसके अंदर बहुत सारा एरिया चला गया है। Third one is other uncultivated land including fallow land. Fallow होता है मतलब जो खाली पड़ा जो एरिया है, इसके अंदर जैसे परमानेंट पैस्चर्स एंड ग्रेजिंग, मतलब जो पशुओं को चराने के लिए जो चरा वो लैंड है वो भी क्या है, वेस्ट है, वो सिर्फ पशुओं के लिए ही रखा गया है। Land under miscellaneous tree crops groves not included in net sown area. और इसके अलावा इसके अलावा जो लैंड है, जो ऐसा एरिया है जिसके अंदर क्या है, अलग अलग प्रकार के जो अलग अलग प्रकार के जो क्रॉप्स हैं उन्हें ग्रो किया जाता है। एंड कल्चरेबल वेस्ट लैंड, और ऐसा एरिया भी है जिसको पर कृषि तो की जा सकती है बट नहीं की जाती है। Not left in uncultivated for more than five agricultural years, मतलब पिछले पांच सालों से उसको पर खेती नहीं की गई है, एग्रीकल्चर नहीं की गई है, इसलिए उसकी क्या है वो बैरन हो गई है, वो उसकी क्या उपजाऊ शक्ति खत्म हो गई है। नेक्स्ट is fallow lands. अब फैलो लैंड्स में क्या है, परती, फैलो को बोलते हैं परती भूमि, जो परती भूमि होती है उसमें क्या आता है, current fallow means left without cultivating for one और less than one less than one agricultural year. इसके अंदर क्या बताया गया है, करंट फैलो मीन्स करंट जो प्रेजेंटली जो चल रहा है, जहां पर एक वन ईयर के अंदर एक या एक से ज्यादा समय के लिए उसमें खेती कृषि नहीं की गई है, मतलब पिछले एक साल से जिसमें खेती नहीं की गई है तो वो भी क्या है, वो एरिया भी क्या है, वेस्ट चला जाता है। Other than current fallow left, और वही आगे फिर से जिसके अंदर एक से पांच साल तक जिसके अंदर खेती नहीं की गई है वो भी क्या है, बैरन लैंड के अंदर ही इंक्लूड हो जाता है। Next net sown area. Net sown area मतलब मीन्स इसका क्या होता है कि जो बोया गया जो क्षेत्र होता है, निकल बोया गया जो क्षेत्र होता है, उसके अंदर क्या होता है, इसको इसका इसे बोला जाता है बेटा ग्रोस क्रॉप्ड एरिया। देखिए ग्रोस क्रॉप्ड एरिया क्या होता है, किसे कहते हैं, area sown more than once in an agricultural year plus net sown area is known as gross cropped area. देखिए इसके अंदर क्या होता है कि एक साल के अंदर एक से ज्यादा बार जब किसी भी खेत को बोया जाता है, उसके ऊपर कृषि की जाती है, तो वो क्या कहलाता है, ग्रोस क्रॉप्ड एरिया कहलाता है। ओके बेटा, आगे है land use pattern in India. हमारे भारत के अंदर जो लैंड जो है भारत के अंदर जो भूमि का उपयोग है वो किस तरीके से किया जाता है। तो इंडिया के अंदर देखिए use of land is determined both by physical factors. इसके लिए देखिए बहुत सारे फैक्टर्स इसे इफेक्ट करते हैं। First one is physical and second one is human factors. तो फिजिकल फैक्टर्स में क्या क्या आते हैं बेटा? First one is topography, climate, soil types, ये इसमें किसमें आते हैं? फिजिकल फैक्टर्स में। And next one is human factors, for example population density, technological capability, cultural and traditional etcetera. ये सारे किसमें आते हैं बेटा? ये इंडिया के जो लैंड यूज पैटर्न है उसके अंदर ये सारे एरियाज, ये सारी चीज इसके अंदर बताई गई हैं। अब आगे देखिए बेटा, ये आपको एक पाई डायग्राम के द्वारा ये सारी चीजें इसके अंदर समझाई गई हैं कि जो उस समय के अंदर 90, ये देखिए general land use categories 1960-61 and general in land use category 2014 और 15 का ये डाटा है। तो दोनों के अंदर ये डिफरेंस बताया गया है कि कितना डिफरेंस इसके अंदर आया है। ओके, आगे अब देखिए total geographical area of India is 3.28। अब देखिए अगर पूरे इंडिया का जो क्षेत्रफल इसका अगर एरिया देखा जाता है तो कितना है, 3.28 मिलियन स्क्वायर किलोमीटर है। और इसके ऊपर but land use data however is available only for 93% of total geographical area. लेकिन इसके केवल 93% एरिया के ऊपर ही क्या है, जो कृषि है वो की जाती है। Because the land use reporting for most of north east states except Assam, क्योंकि इसके अंदर क्या है, पूरे इंडिया के अंदर सिर्फ आसाम को छोड़कर क्या है, किसी भी एरिया का, किसी भी स्टेट का क्या है एग्जैक्ट वहां से डाटा नहीं निकाला गया है। The land under permanent pastures has also decreased. How are we able to feed our huge cattle population on this? अब देखिए इसके अंदर क्या है बेटा, हमारे भारत के अंदर एक बहुत बड़ा एरिया, बहुत बड़ा क्षेत्र ऐसा है जो क्या है सिर्फ पशुओं के चरने के लिए उसे फिक्स कर दिया गया है। अब देखिए क्या होता है, जब पशु बार बार पैस्चर मतलब जब पशु बार बार अपने मुंह से क्या है, जब उसे वहां से वो चरता है, मतलब घास को चरता है, खाता है, तो क्या है पशु के चरते समय मुंह में से एक ऐसा लिक्विड निकलता है जो क्या है वहां की मिट्टी के अंदर मिल जाता है। तो जो उस मिट्टी में मिलने की वजह से क्या है उसकी जो उपजाऊ शक्ति है वो धीरे धीरे करके खत्म हो जाती है और वो एरिया क्या है बैरन होता चला जाता है। तो बहुत बड़ा एरिया ऐसा जो क्या है सिर्फ पैस्चर के लिए जिसे खराब किया जा रहा है। आगे है and hence these lands are cultivated once और twice in about two to three years. और कई बार क्या होता है कि इन क्षेत्रों के अंदर दो से तीन साल के अंदर केवल एक या दो बार ही खेती की जाती है, कृषि की जाती है। इससे क्या है जो बीच का जो एरिया होता है, जो समय निकलता है, तो उस समय के अंदर भी क्या होता है कि जो जब उस एरिया को खाली छोड़ दिया जाता है तो उसकी उपजाऊ शक्ति कम हो जाती है, खत्म हो जाती है। Pattern of new sown area varies greatly from one state to, अब हर एरिया के अंदर क्या है जो बोया गया जो क्षेत्र है वो क्या है, हर स्टेट वाइज अलग अलग होता है। It is over 80% of total area in Punjab and Haryana. केवल पंजाब और हरियाणा के अंदर 80% एरिया के ऊपर कृषि की जाती है and less than 10% in Arunachal Pradesh, Mizoram, Manipur, Andaman Nicobar. और बहुत सारे एरियाज हैं ऐसे हैं जहाँ पर 10% से भी कम एरिया के ऊपर क्या है कृषि की जाती है, क्योंकि कुछ तो क्या है बेटा ये सारे जैसे ये है अरुणाचल प्रदेश, मिजोरम, मणिपुर, ये सारे क्या है माउंटेन ही माउंटेन एरियाज हैं और यहाँ पर क्या है कृषि करना, crop, crop agriculture is very difficult, यहाँ पर डिफिकल्ट है। अब 1952 के अकॉर्डिंग जो ये डाटा अगर निकाल के देखते हैं, जो फर्स्ट नेशनल फॉरेस्ट पॉलिसी 1952 के अंदर जो आई थी, तो उसके अकॉर्डिंग देखते हैं तो क्या है टोटल जो इंडिया का जो टोटल एरिया उसके 33% एरिया के ऊपर क्या है, क्या होना चाहिए, एग्रीकल्चर होनी चाहिए, बट ये नहीं हो रही है। 33% क्या है टोटल होना चाहिए, बट 33% एरिया के ऊपर नहीं हो रही है। और यही रीज़न है कि जिस वजह से क्या है हमारे भारत का बहुत बड़ा ऐसा क्षेत्र है जो क्या है वेस्ट किया जा रहा है, बहुत बड़ा लैंड एरिया को वेस्ट किया जा रहा है। अब आगे है land degradation and conservation measures. अब किस प्रकार से हाउ वी, किस प्रकार से हम जो भूमि है उसके संरक्षण को मतलब उसे कंजर्व कर सकते हैं, उसे किस प्रकार से हम रोक सकते हैं कि जो आ, किस क्या क्या तरीके अपनाएँ जिसके द्वारा हम कौन कौन सी प्लानिंग करें जिसके द्वारा जो वेस्ट लैंड है उसको सही तरीके से यूज किया जा सके। तो इसके लिए देखिए हमें क्या करना होगा। We have shared our land with the past generations and will have to do so with the future generation. एक लैंड ही एक ऐसा एरिया है जिसको बेटा पुराने समय से, यानी कि हमारे जो पीछे वाले हमारे जो बड़े बुजुर्ग है वो भी इसे यूज कर रहे थे, हम भी आज यूज कर रहे हैं, आगे आने वाली जनरेशन भी इसे यूज करेंगी। 95% ऑफ our basic needs, हमारे जो बेसिक नीड्स हैं जैसे फूड, शेल्टर, क्लॉथिंग, ये सब कुछ हमें कहाँ से मिलता है, इसका 95% हमें लैंड से ही प्राप्त होता है। Human activities have not only brought about degradation of land but have also aggravated the pace of natural forces to cause damage to land. अब जो ह्यूमन एक्टिविटीज हैं उसके द्वारा क्या है बहुत लैंड के बहुत बड़े एरिया को क्या है डैमेज किया जा रहा है, खत्म किया जा रहा है, पेड़ों को काटा जा रहा है, वहां पर क्या है बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स बनाई जा रही है। इससे क्या है जो एग्रीकल्चर का जो लैंड है वो धीरे धीरे करके खत्म होता जा रहा है। इसके अलावा और भी बहुत सारी ह्यूमन एक्टिविटीज हैं लाइक डिफोरेस्टेशन, ओवरग्रेजिंग, माइनिंग, क्वायरिंग, ये सारी चीज़ें क्या हैं जिसके द्वारा जो कल्टीवेशन, जो एग्रीकल्चर का जो एरिया है उसे वो क्या है धीरे धीरे करके ख़त्म होता जा रहा है। अब माइनिंग जो साइट्स है, मतलब माइनिंग होता है खान खोदना, तो माइनिंग के द्वारा क्या है जो जब उसको खान खोदी जाती है तो वहाँ पे क्या है उसकी उपजाऊ शक्ति खत्म हो जाती है उस एरिया की जहाँ पर एग्रीकल्चर करनी थी, लेकिन वहाँ पर माइनिंग की वजह से क्या है वो एरिया बंजर हो जाता है, बैरन हो जाता है। तो बहुत अब in states like Gujarat.
In states like Jharkhand, Chhattisgarh, Madhya Pradesh, Orissa, deforestation. अब डिफोरेस्टेशन की वजह से भी क्या है, वहाँ पर क्या है, बहुत बड़ा एरिया है जो बंजर हो गया है, बैरन हो गया है। गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, ओवर ग्रेजिंग, यहाँ पर क्या पशु के बहुत अधिक चरने की वजह से, ओवर ग्रेजिंग की वजह से ये भी इसका क्या है, लैंड डिग्रेडेशन का एक बहुत मेन रीजन है। In states Punjab, Haryana, Uttar Pradesh, over irrigation is responsible for, अब देखिए ओवर इरिगेशन मतलब बहुत अधिक कृषि की वजह से भी क्या है, लैंड डिग्रेडेशन हो रहा है। Due to water logging lead leading to increase in salinity and alkalinity in the soil. क्यों, किस वजह से हो रहा है? क्योंकि वहाँ पर क्या है, पानी की जो लवणीय मात्रा होती है, पानी के अंदर नमक होता है और नमक, बहुत अधिक नमक की वजह से क्या है, जो लैंड डिग्रेडेशन है उसको बहुत बड़ा प्रोत्साहन मिल रहा है, वो बहुत अधिक मात्रा में बढ़ रहा है। एंड इसके अलावा industrial effluents as waste have major source of land and water pollution in many parts of country. अब इसके लिए देखिए बेटा क्या क्या पॉइंट्स हमें अपनाने होंगे, तो इसके लिए देखिए क्या क्या पॉइंट्स इसमें बताए गए हैं। There are many ways to solve the problems of land degradation. बहुत सारे पॉइंट्स हैं जिसके द्वारा क्या हम लैंड डिग्रेडेशन को रोक सकते हैं। फर्स्ट वन इज अफोरेस्टेशन। हमें ज़्यादा से ज़्यादा प्लांटिंग करनी होगी, प्लांटिंग ट्रीज, पेड़ों को ज़्यादा से ज़्यादा लगाना होगा ताकि क्या है, जो लैंड डिग्रेडेशन है उसे रोका जा सके। Next is proper management of grazing. अब जो पशुओं के चरने के लिए, मतलब पशु क्या है, जगह जगह उनको चराया जाता है, तो इसको क्या है, उनके लिए फिक्स एरिया किया जाए उन, ताकि हर जगह की जो मिट्टी है वो खराब ना हो सके, हर जगह की जमीन खराब ना हो सके। Planting of shelter belts of plant, वही आ गया अफोरेस्टेशन, मतलब ज़्यादा से ज़्यादा प्लांट्स लगाना, उसकी पूरी एक बेल्ट तैयार करना ताकि क्या है वहाँ पर जो लैंड डिग्रेडेशन उसे हम कंट्रोल कर सकें। कंट्रोल ऑन ओवर ग्रेजिंग, इसके अलावा proper management of waste lands. अब जो भूमि खराब जा रही है, जो वेस्ट जा रही है, उसको भी हमें प्रॉपर मैनेज करना होगा, गवर्नमेंट को मैनेज करना होगा ताकि जो लैंड डिग्रेडेशन है उसे रोका जा सके। Mining, control on mining activity, जो माइनिंग एक्टिविटीज है उसको ऊपर कंट्रोल करना। Proper discharge and disposal of industrial. अब देखिए क्या होता है, बड़े बड़े जो उद्योग हैं उनका जो डिस्चार्ज होता है, जो वेस्ट होता है, वो क्या है, खेतों के अंदर बहा दिया जाता है। तो इससे क्या है, जो लैंड है उनकी क्या है, फर्टिलिटी खराब होती है और वो अनुपजाऊ हो जाते हैं, बैरन हो जाते हैं। तो इन सारी चीज़ों को अपना कर क्या है, ज़्यादा से ज़्यादा जो treatment and can reduce land and water degradation, इसके द्वारा क्या है, हम लैंड और वाटर डिग्रेडेशन को बहुत बड़ी मात्रा के अंदर हम रोक सकते हैं, ताकि जो ये लैंड डिग्रेडेशन है उसे रोक कर क्या है, जो हमारे इंडिया की जो बड़े बहुत बड़ा एरिया है जिसके ऊपर हम एग्रीकल्चर कर सकते हैं, बहुत अधिक मात्रा में वो वेस्ट जा रहा है, तो उसको हम रोक कर हम ज़्यादा से ज़्यादा एग्रीकल्चर कर सकते हैं और हम ज़्यादा से ज़्यादा पैसा कमाकर, यानी कि हम ज़्यादा से ज़्यादा हम वेल्दी हो सकते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा हम प्रोस्पेरियस हो सकते हैं। तो बेटा ये मैंने एक टॉपिक और आज आपका कंप्लीट करा दिया है।
अब हम नेक्स्ट वीडियो के हम नेक्स्ट डे जो हम करेंगे उसका नाम सोइल के बारे में डिस्कस करेंगे। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो मैंने जितना कराया है आपको इसको अच्छे से देखना है और आपको अपनी बुक साथ साथ बुक रीडिंग भी जरूर करनी है ताकि आपको जो डाउट्स हैं वो साथ साथ आपके डाउट्स भी क्लियर होते रहें। वैसे मैंने आपको बहुत ईजी लैंग्वेज में समझाया है, फिर भी बेटा अगर आपको किसी भी प्रकार का डाउट है तो आप मुझसे डिस्कस करोगे। ओके, थैंक यू बेटा।